नमस्कार, स्वागत है आपका MP news में। मैं हूं आपके साथ दिव्या विजयवर्गीय। आज MP news के स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे साथ खुद साक्षात भारत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। लग रहा है ना आपको भी कि पीएम मोदी हमारे बीच में बैठे हुए हैं, वैसी ही सूरत और वैसी ही सीरत। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अड़सठवां जन्मदिन है, जो सिर्फ पीएम मोदी ही नहीं बल्कि पूरा भारत देश धूमधाम के साथ मना रहा है। एक ऐसी शख्सियत जिसने भारत देश को एक अलग रूप दिया है, सिर्फ रूप ही नहीं बल्कि पूरे भारत देश का झंडा जो है पूरी दुनिया में लहराया है और एक अलग मुकाम हासिल करवाया है भारत देश को। ना जाने कितनी सारी चीज़ें देकर बुलंदियों तक पहुंचाया हमारे भारत देश को। और सिर्फ बच्चे ही नहीं बल्कि हर वर्ग का व्यक्ति आज पीएम मोदी से बेहद प्यार करता है। आज हमारे साथ MP news के स्टूडियो में मौजूद हैं एक ऐसी ही सूरत और सीरत वाले सुभाष टांक जी, जो कि indore वासियों के लिए, madhya pradesh के लिए पीएम मोदी से कम नहीं है। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है MP news के स्टूडियो में और हमसे बात करने के लिए।
धन्यवाद।
लगते हैं ना वैसे ही पीएम मोदी जैसे, और बात करने का तरीका भी वैसा ही है, सूरत भी वैसी ही है और सादगी भी वैसी ही है। चलिए आज हम चर्चा करेंगे और गुफ्तगू करेंगे, जानेंगे कि क्या है पीएम मोदी का जीवन। नहीं नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जीवन नहीं बल्कि खुद सुभाष जी का जीवन, जो कभी-कभी उनको भी महसूस करा देता है कि शायद मैं वाकई में पीएम नरेंद्र मोदी जैसा ही दिखता हूँ। क्योंकि कई बार होता है, या हम कहें कि अक्सर हो, हो ही जाता है कि जब भी सुभाष जी सड़कों पर निकलते हैं तो लोगों का हुजूम जो है वो देखने को मिलता है इर्द गिर्द। कैसा महसूस करते हैं आप उस वक्त? क्योंकि कई बार सुभाष जी होता है आपके साथ में कि आप जब जाते हैं तो बच्चे या बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कैसा लगता है आपको उस वक्त?
मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरे साथ में लोगों फ़ोटो खिंचवाना चाहते हैं कि एक सेल्फी तो मेरे साथ बनती है।
अच्छा।
फिर उन लोगों को निराश नहीं करता हूँ।
अच्छा।
ठीक है, मैं उनके साथ में फ़ोटो खिंचवाता हूँ।
खिंचवाते हैं आप फोटो। तो आ, आ, कैसे कोई कोई आपको इंसिडेंट याद आ रहा है जब लोग कंफ्यूज हो गए हों कि अरे ये तो नरेंद्र मोदी हैं, और बाद में पता चलता है कि नहीं आप
अक्सर ऐसा होता है, अक्सर ऐसा होता है जहाँ भी मैं जाता हूँ तो मुझे लोगों पहचान लेते हैं कि ये नरेंद्र मोदी हैं।
अच्छा।
कहते यही हैं कि नरेंद्र मोदी हैं।
हाँ।
फिर बाद में जब वो मेरे से गुफ्तगू करते हैं तब उनको समझ में आता है कि नहीं, ये उनके हम शक्ल हैं। और फिर मेरे से कोई किसी भी टॉपिक पे चर्चा करती है। कई बार ऐसे प्रश्न कर लेते हैं कि अब क्या होगा ये बताइए। तो मुझे, मैं ये कह देता हूँ कि आप देखते रहिए, 2019 में भी हमारे आदरणीय नरेंद्र मोदी ही प्रधानमंत्री बनेंगे।
अच्छा। क्या बात है। तो वैसी ही सूरत वैसी ही सीरत, ऐसा लगता है कि ये एक परछाई और दो परछाई एक जैसी यहाँ पर देखने को मिल रही है, जो एक ही बात कह रही है। एक वो नरेंद्र मोदी हैं और एक ये जो कि उनकी साक्षात परछाई जैसे ही यहाँ पर दिखाई देते हैं। सुभाष जी, आपसे जानेंगे कि क्या कभी कोई आपको ऐसा फ़ायदा आपको दिखा है, क्योंकि आपको ईश्वर की कृपा से वैसे वैसी ही सूरत मिली है, वैसी ही सीरत मिली है। कभी आप कहीं से निकले हो तो कोई ऐसा इंसिडेंट कि आपको फ़ायदा पहुंचा हो इस सूरत और सीरत का?
फ़ायदे के लिए तो मैं कभी सोचता नहीं हूँ। कारण क्या है कि फ़ायदा किससे लूँगा, मेरे सब अपने हैं। अगर वो मेरे लिए मेरे इतना ऑनर देते हैं, ये मेरे लिए सबसे बड़ा, बड़ा फ़ायदा है।
जी।
फ़ायदा मैं नहीं देखता कभी कि मेरे को इससे फ़ायदा होगा, फ़ायदा के बारे में सोचता नहीं।
फ़ायदे के बारे में नहीं सोचते हैं, जैसे हमारे देश के नरेंद्र मोदी हैं वो भी फ़ायदे के बारे में नहीं सोचते हैं, बस ये देखते हैं अपने फ़ायदे के बारे में नहीं सोचते बल्कि देश के फ़ायदे के बारे में सोचते हैं। कभी कोई नुकसान आपको ऐसा फेस करना पड़ा है, क्योंकि आप देश के प्रधानमंत्री जैसे दिखते हैं, तो ऐसा कभी आपके लिए भी दुविधा जैसी सिचुएशन कभी क्रिएट हो गई हो, ऐसा कभी कुछ हुआ है?
नहीं, कभी जब भी घर से अपन एक घंटे का टाइम लेकर के निकलते हैं और कभी कुछ लोग ऐसे मिल जाते हैं तो चार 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 पाँच पाँच घंटे लग जाते हैं।
अच्छा।
फिर घर में कहते हैं कि भाई तुम तो जाते हो एक घंटे के लिए और पाँच घंटे खर्च ऐसा क्या हो गया था, फिर उनको विवरण देना पड़ता है।
<laughs> तो अ, हाँ, विवरण देना पड़ता है, क्योंकि वहाँ पूछने वाले कोई नहीं है नरेंद्र मोदी से, पर यहाँ पर सुभाष जी से पूछने के लिए पूरा परिवार है कि भाई इतना देर क्यों। बाहर वालों के लिए आप बाहर नरेंद्र मोदी जैसे दिखते हैं, पर घर में तो आप वही हैं जो आप हैं। लोगों का क्या बर्ताव होता है आपके परिवार वालों का, आपके परिवार में जो आप कहीं शादी पार्टी में जाते हैं तब, या आप जैसे ही घर से बाहर निकलते हैं तो क्या लोगों का बर्ताव होता है आपको देख के?
शादी में भी मैं जब जाता हूँ तो हर शख्स मेरे से, महिलाएँ भी फ़ोटो मेरे साथ खिंचवाना चाहती हैं, भले वो मेरे रिश्ते में हो या ना हो।
अच्छा। जी। हम्म, हम्म।
कई जगह किसी लेब में गया, वहाँ कोई महिला ने मुझे देख लिया तो अपने हस्बैंड के साथ आई हुई होती है, वो उनको छोड़ कर के मेरे पास आ जाती है कि मुझे एक फ़ोटो खींचना खींच लीजिए।
अच्छा, तो कैसा लगता है फिर आपको?
बोले मोदी जी का के साथ तो मिलेगा नहीं या मिल भी जाए कोई भरोसा नहीं, परंतु इनके साथ तो अपन फ़ोटो ले सकते हैं।
अच्छा। बिल, बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल सही बात है। प्रधानमंत्री नरेंद्र जी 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 जी, ये एक ऐसी सीरत आपकी है कि आप निराश नहीं करते हैं, पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता की बात ही अलग है।
और मैं उनको निराश नहीं करता।
हर बच्चा, हर बड़ा आज उनके काम से और उनके उनके अंदाज से जो है वो काफ़ी प्रेरित होता है, खिंचाव जो है उनको देखकर लगता है। अ, हमने आपके बारे में कई सारी बातें पता की हैं। आप बीजेपी की जो रैली और सभाएं होती हैं उसमें भी अपनी मौजूदगी दर्ज कराते हैं, तो कैसा लगता है आपको उसका हिस्सा बन के?
मैं पिछले दस साल से बीजेपी के कार्यकर्ता रहा हूँ और जहाँ पर पोलिंग स्टेशन में मैं वहाँ, मेरी वहाँ सेवा ये लोग लेते हैं और अब विगत आठ साल से मेरे को उनके साथ में घूमने का मौका मिलता है।
क्या बात। जी।
फिर वो लोग मेरे को बुलाते हैं, घर पे आ जाते हैं कि अंकल आपको चलना है और फिर मैं जाता हूँ उनके साथ में। दो घंटे तीन घंटे जितने घंटे की भी रैली होती है उनको सर।
किस किस तरीके का प्रचार किया है अभी तक? क्या मोदी जी के लिए कभी प्रचार किया है?
हाँ, मोदी जी के इलेक्शन के टाइम पे भी मैंने किया है। उस टाइम पे सिर्फ ये था कि वो प्रधानमंत्री नहीं बने थे। फर्स्ट टाइम जब वो उनका पोलिंग हो रहा था तो मैं पोलिंग स्टेशन पे था, वहाँ पर मुझे तो याद नहीं है कि कौन आए थे, पर उनने मेरा इंटरव्यू लिया था और उनसे पूछा था कि बोले आप उनके बारे में क्या कहेंगे, तो मैंने कहा कि उनका जो है पूरी दुनिया में डंका बजेगा और वो पूरी दुनिया में छा जाएंगे।
जी। अच्छा। और ऐसा ही हुआ है।
और जहाँ तक मैं सोचता हूँ कि आप लोग को भी विदित है कि वो पूरी दुनिया में भी छा गए हैं और जापान में तो उन्होंने अपने हाथ से भी डंका बजाया था, वो आप लोगों ने देखा होगा।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जी, तो ऐसे में आप तो काफ़ी पहले से जो है नरेंद्र जी के बारे में पढ़ रहे हैं, मोदी के बारे में आपने हर चीज़ पढ़ी है, समझी है, वैसा लुक आपका है। आप अंदर से क्या महसूस करते हैं मोदी के लिए और क्या अच्छाइयाँ आपको उनमें दिखती हैं?
सबसे बड़ी उनकी ईमानदारी है, उनको किसी चीज़ का लालच नहीं है। उन्होंने अपने खुद के उसमें बोल दिया था कि मैं तो एक फ़कीर आदमी हूँ, मैं तो झोला उठा के चल दूँगा, मेरे को किसी चीज़ का लालच नहीं है। तो ये सबसे बड़ी उनकी काबिलियत है मेरे हिसाब से। तो बाकी लोगों को तो ये लगता है कि ये देश को गुमराह कर रहे हैं, जबकि मेरे हिसाब से तो ऐसा कुछ नहीं है।
जी। जी। तो यहाँ पर वैसी ही शख्सियत और वैसा ही अंदाज़ बोलने का, अगर कभी आपकी मुलाकात होती है नरेंद्र मोदी से, जो कि हम चाहेंगे कि जल्द ही हो, क्योंकि MP news पूरे देश में या कहें हम पूरे विश्व में आप देख सकते हैं, यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और हर जगह अपना परचम लहरा रहा है MP news, हर खबर की सच्चाई और तह तक पहुंच के। तो ऐसे में अगर कभी नरेंद्र मोदी से आपकी मुलाकात होती है तो क्या कहना चाहेंगे उन्हें?
मैं तो उन्हें यही कहूँगा कि आप जिस स्पीड से बढ़ रहे हैं, इस डबल स्पीड से बढ़िए और आपका परिश्रम एक दिन रंग लाएगा।
बिल्कुल, तो आ, उनकी उनकी स्पीड और उनका अंदाज़ सुभाष जी को भी भाता है और वो उसको अपने अंदर समा कर बैठे हुए हैं। एक सवाल आपसे पूछेंगे, आपने फिल्म देखी होगी नायक, उस फिल्म में जो है अनिल कपूर को एक रोल दिया जाता है कि एक दिन का प्रधानमंत्री बनना, चूँकि आप तो खुद उनके जैसे दिखते हैं, तो अगर कभी बैठा दिया जाए आपको या खुद मोदी जी आपको बोले कि आप हमारे जैसे दिख रहे हैं, चलिए एक दिन के लिए हमारी कुर्सी पर बैठ जाइए, तो क्या काम आप करना चाहेंगे?
बस मैं यही काम कर सकता हूँ कि उनके जो कार्य हैं उनको आगे बढ़ाने की चेष्टा करूँगा।
क्या बात,
हो सकता है मैं उतनी एनर्जी से नहीं कर सकता, पर तो उनकी बराबरी तो नहीं कर सकता, पर मैं ये जानता हूँ कि वो अपने कार्य को बहुत अच्छे से
बिल्कुल।
निभा रहे हैं। मतलब वो जो कार्य कर रहे हैं, आप मानते हैं कि 100% वो कार्य एकदम सही है देश के लिए? बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। तो अभी हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी पर एक फ़िल्म भी बनी बनी थी। उन्होंने जिस किस तरीके से संघर्ष करके बचपन से लेकर अब तक का सफ़र उनका तय हुआ है। ऐसे में अगर कभी कोई फ़िल्म बनती है और आपको अगर कोई रोल ऑफ़र आता है फ़िल्म में काम करने के लिए या पीएम नरेंद्र मोदी का रोल निभाने के लिए, तो क्या कहेंगे आप?
मैं उसको सहर्ष स्वीकार कर लूँगा और पूरा प्रयास करूँगा कि मैं उनके रोल को अच्छे से निभाऊँ।
जी, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं और अभी तक आपने महसूस भी किया होगा कि या हमारे देश में पीएम नरेंद्र मोदी तो एक ही हैं, पर उन जैसा दिखने वाले एक हैं जो उन्हीं की तरह सोचते हैं, उन्हीं की तरह उनकी सीरत है, उनकी सूरत है और सीधापन, सरल व्यवहार भी उन्हीं की तरह रखते हैं और वो हैं सुभाष जी। आपसे एक डायलॉग सुनना चाहेंगे या उनकी तरह कुछ डायलॉग डिलीवरी जैसे पीएम नरेंद्र मोदी बोलते हैं।
मित्रों,
क्या बात है! ये एक ऐसा वर्ड है नरेंद्र मोदी का, जब भी कोई भाषण को वो शुरू करते हैं तो मित्रों से शुरू करते हैं और ये जब भी कोई भी बच्चा या बड़ा अगर सिर्फ मित्रों बोल देता है तो समझा जाता है कि ये सिग्नेचर वर्ड है पीएम नरेंद्र मोदी का, जो हमने आपसे सुना। और कई सारे लोग हैं जो इस वक्त आपको देख रहे हैं और अभी भी वो अपनी आंखों पे और अपने दिमाग पर संतुलन नहीं बैठा पा रहे होंगे, क्योंकि आपको देखकर कोई ऐसा नहीं कह सकता कि आप पीएम नरेंद्र मोदी नहीं हैं, क्योंकि आप दिखते बिल्कुल उनकी जैसे हैं और वैसा ही आपका तरीका भी है बात करने का। एक और सवाल आपसे कहना पूछना चाहेंगे कि कभी जैसे आप कई सारी सभाओं में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, चूँकि पीएम नरेंद्र मोदी कहीं जाते हैं तो उनको तो गिफ्ट्स भी मिलते हैं, उनको कोई बुके देता है, लिफाफा देता है, कभी आपके साथ ऐसा कोई इंसिडेंट घटा हो कि आपको भी कभी कोई कुछ गिफ्ट्स वगैरह मिले हों?
नहीं, मैं मैं कहीं जाता हूँ तो लोगों स्वागत बड़े अच्छे से करते हैं, पर मैं कभी किसी के उसका इच्छा नहीं रखता कि कोई मुझे गिफ्ट दे।
जी।
कारण क्या है कि गिफ्ट तो मेरे अपने घर वाले देंगे, मेरे अपने लोग देंगे, तो उस गिफ्ट का उचित मेरे लिए नहीं है।
बिल्कुल, बिल्कुल। इस जगह परिवार का क्या कहना होता है जब आपको इतना प्यार, इतना आदर मिलता है दुनिया से?
परिवार उसको बहुत अच्छा, उनको सबको अच्छा लगता है और पर कभी जब असुविधा हो जाती है, घर के काम भी कुछ होते हैं जो करने होते हैं, तो प्रयास ये करता हूँ कि मैं अगर कोई मुझे आमंत्रित करता है तो मैं वहाँ जा कर के उनके उसमें पार्टिसिपेट करूँ।
आगे आप क्या सोचते हैं, क्योंकि आपको जब इतना अच्छा सूरत और सीरत मिली है नरेंद्र मोदी जैसी, तो आप अपने आप में क्या महसूस करते हैं, आगे के लिए अपने आप को लेकर क्या सोचते हैं आप?
मेरे तो हमेशा एक ही सिद्धांत रहेगा कि मैं उनके उन, उनके जो कार्य हो रहे हैं उसकी
उसमें मददगार रहें आप और उसमें काम करते रहें, जो कि आप कर भी रहे हैं और बीजेपी की कई सारी सभाओं में आप जाते हैं, आगे भी आप यही करेंगे?
हाँ, ज़रूर करेंगे उसमें, क्योंकि मैं तो उसका सदस्य हूँ और एक छोटा सा
बिल्कुल। आज पीएम नरेंद्र मोदी का जन्मदिन है, इस मौके पर क्या कहना चाहेंगे उन्हें?
मैं उनको लाखों बधाई देता हूँ और वो देश को इसी प्रकार गौरवान्वित करते रहें, यही कामना करता हूँ उनको।
तो आज अ, हमने आपकी मुलाकात करवाई है सुभाष टांग जी से, जो कि खुद पीएम नरेंद्र मोदी जैसे दिखते हैं। इतनी लोकप्रियता शायद किसी ने प्राप्त नहीं की होगी जितनी पीएम नरेंद्र मोदी ने की। अगर हम ये थोड़ी देर के लिए भूल जाएं कि वो बीजेपी से हैं, हम बस ये देखें कि वो हमारे देश के एक ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने ठान लिया है भारत को उसका सही, अ, जो, अ, एक सोने की चिड़िया में तब्दील था हमारा भारत देश, जो कहीं गुम सा गया है, उसको वापस से सोने की चिड़िया बनाने का जो उन्होंने संकल्प लिया है और भारत के लिए इतने कठोर, अ, वो डिसीजंस ले रहे हैं और कहते हैं कि जहां कठोर डिसीजंस होते हैं वो एक बेस्ट, अ, अ, चेंज लेकर आते हैं। तो वही सोच के साथ हर युवा, हर, हर भारत का नागरिक जो है आज पीएम नरेंद्र मोदी की इस काबिलियत को सराहता है और आज उनके जन्मदिन के मौके पर हर कोई उनको बधाइयाँ दे रहा है। खैर, बधाइयों का दौर तो पूरे भारत देश में जारी है क्योंकि हर कोई अपने अपने ढंग से उनका जन्मदिन मना रहा है। पर MP news ने खुद आपको मिलवाया है एक ऐसे शख्स से जो दिखता तो नरेंद्र मोदी की तरह है, पर उनकी सीरत और उनकी सूरत भी वैसी की वैसी ही है। सुभाष जी, आपने हमसे बात की और अपना कीमती समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पीएम नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के मौके पर आज हमने आपकी मुलाकात करवाई सुभाष टांग जी से, जो indore के रहने वाले हैं, बीजेपी के सदस्य हैं। साथ ही साथ पीएम नरेंद्र मोदी, अ, के लिए उन्होंने प्रचार प्रसार भी किया है और वो दिखते भी पीएम नरेंद्र मोदी की तरह हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको हमारा ये स्पेशल सेगमेंट पसंद आया होगा। हमें बताइएगा ज़रूर कि आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा। आगे भी ताज़ा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। आप बने रहिए MP news के साथ। नमस्कार।